तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो BA B.SC B.COM के फोर्थ यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे को-करिकुलर यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो फोर्थ सेमेस्टर में आपको को को-curricular सब्जेक्ट की परीक्षा देनी होती है, जिसका नाम है physical education and yoga, और हिंदी में बोलते हैं शारीरिक शिक्षा एवं योगा, ठीक है। तो इसी की परीक्षा आप सभी की ओ एम आर सीट पे होने वाली है, तो उसी से जुड़े क्वेश्चन और उसके उत्तर बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि पतंजलि योग पीठ कहाँ पर स्थित है, किस शहर में? तो ध्यान रखेंगे पतंजलि जो योग पीठ है ये स्थित है, सही उत्तर अगर आपको मालूम तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। तो ये हरिद्वार में है, सही जवाब सा होगा। अगला क्वेश्चन कि महर्षि पतंजलि ने योग के कितने अंग बताए हैं, या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि पतंजलि के अनुसार योग को कितने भागों में डिवाइड किया गया है। तो महर्षि पतंजलि जो हैं इन्होंने योग यानी योगा को जितने भागों में डिवाइड किया है या फिर इसके अंग बताए, उनकी जो संख्या है वो है आठ, इसलिए सही जवाब इसका बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि योग का महत्व क्या है। देखिए योगा Physical Education मतलब कि शारीरिक शिक्षा, आपकी जो बॉडी है उसके नॉलेज, उसकी शिक्षा, उसके बारे में कैसे आप लोग जान सकते हैं, शरीर को कैसे आप लोग परफेक्ट रह सकते हैं, योगा कैसे कर सकते हैं, ठीक है, जो योगा होता है, ठीक है, बहुत सारे आसन होते हैं योगा के, तो उन्हीं सबसे क्वेश्चन आएंगे परीक्षा में। तो योग का महत्व क्या है यानी योगा का महत्व क्या है, इन ऑप्शनों में से कौन सा सही उत्तर होगा। तो योग का जो महत्व है इन ऑप्शनों में से वो है शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य में, ठीक है। भाई अगर आप योगा करेंगे तो आपका शरीर तो परफेक्ट रहेगा, प्लस आपका मानसिक यानी कि मन जो है, जो आपका मेंटली जो आप लोग प्रॉब्लम है या फिर मेंटली आप लोग में कचरा भरा है तो वो इससे क्लियर हो जाता है, ठीक है, योगा करने से। तो ये बहुत बड़ा महत्व है इसका। अगर आपको भी इस तरह की समस्याएं हैं बॉडी से प्लस मन में, तो योगा करिए सुबह सुबह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन महायोगी है इन ऑप्शनों में से। तो इनमें जो महायोगी है वो है महर्षि पतंजलि जी हैं, सही जवाब सा होगा, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि योगा से संबंधित कौन है इन ऑप्शनों में से। तो योगा या फिर योग से संबंधित जो है वो है मोक्ष, ठीक है, योग से संबंधित मोक्ष है, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि योगा अभ्यास में समावेश है किस चीज़ का। तो योगा के जो अभ्यास होते हैं, जो एक्सरसाइज होते हैं, इसमें किस चीज़ का समावेश है, क्या शामिल है। तो ध्यान रखेंगे उसमें समुचित व्यायाम भी शामिल है, समुचित श्वास यानी सांस लेने की प्रक्रिया भी है, समुचित आहार यानी खाना भी शामिल है। इसलिए इसका सही जवाब दिद्दा नंबर होगा, उपर्युक्त में से सभी, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि योगा आसन बढ़ाते हैं क्या? जब आप योग योगा करते हैं तो उसमें बहुत सारे आसन होते हैं, बैठ कर, लेट कर, ठीक है, सर के बल, तो इस तरह बहुत सारे आसन होते हैं। तो इन आसनों से क्या बढ़ता है? इन ऑप्शनों में से जो ऑप्शन देंगे इनमें से क्या बढ़ता है? तो ध्यान रखेंगे इसमें से रक्त संचार यानी कि ब्लड का जो सर्कुलेशन होता है फास्ट होता है। सही जवाब आ होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ये क्वेश्चन और उसके उत्तर तो मैं आपको बताऊंगा बताऊंगा, साथ साथ मैं पीडीएफ भी दूंगा विथ आंसर सहित, और प्लस मैं आपको एक ज़बरदस्त ट्रिक भी बताऊंगा कि आप कम तैयारी करके भी अपने एग्जाम में कैसे अच्छे काफ़ी नंबर ला सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त ट्रिक है, लाखों स्टूडेंट को पास कराया है और आप भी पास होंगे। तो वीडियो को देखते रहिएगा बस पूरा। अगला क्वेश्चन है कि योग का जनक कौन है, यानी कि फादर ऑफ योगा किसे कहा जाता है, या फिर योग सूत्र किसके द्वारा दिए गए हैं, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। तो दोनों प्रश्न दिए गए हैं, कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। तो इसके योग के जनक या फिर योग सूत्र किसके द्वारा दिए गए हैं, इसका जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा आ नंबर, महर्षि पतंजलि ने दिया है, सही जवाब आ होगा। अगला कि आसनों के नाम आधारित हैं किस पे, जो आसन होते हैं, ठीक है, इनका जो नाम है वो किस पे आधारित है, तो ये है जीव जंतुओं पर आधारित है आसनों का नाम। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो। सही जवाब इसका सा हो जाएगा, ठीक है। अगला कि योगा का चौथा अंग है, या फिर योग या फिर योगा का चौथा अंग कौन सा है इन ऑप्शनों में से, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है, प्राणायाम जो है वो योग का चौथा अंग है, द नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा योग का मार्ग नहीं है, तो इनमें से कौन सा योग का मार्ग नहीं है आपको बताना है। तो ध्यान रखेंगे तृप्त योग जो है ये योग का मार्ग नहीं है, सही जवाब इसका हो जाएगा ब नंबर, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा योग हठ योग का अंग है, तो दिए गए ऑप्शनों में से जो हठ योग का अंग है वो है प्राणायाम भी है और षष्टकर्म भी है, आसन भी है, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा द नंबर, क्योंकि ये सही सब सही सभी जवाब सही हैं, ठीक है। अगला कि योग का अंतिम अंग कौन सा इन ऑप्शनों में से, तो योग का जो एक मिनट, हाँ, योग का अंतिम अंग जो है इन ऑप्शनों में से ध्यान रखेंगे वो है समाधि, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि योग का प्रथम अंग बताइए, तो योग का प्रथम अंग है यम। तो ये दोनों कॉमन क्वेश्चन है, हो सकता आ जाए योग का प्रथम अंग बताइए, हो सकता आ जाए योग का अंतिम अंग अंतिम अंग बताइए। तो प्रथम में आपको यम सेलेक्ट करना है और अंतिम में समाधि, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि चित्त की प्रवृत्तियों की, ठीक है, चित्त की प्रवृत्तियों को पूर्णतया रोक देना योग कहलाता है, ये कथन कौन से विद्वान ने कहा है? या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि किसने कहा कि अपने मन की प्रवृत्तियों पर नियंत्रण रखना ही योग है। या फिर क्वेश्चन हो सकता है योग की या परिभाषा किसने दी कि मन के आवेगों को नियंत्रित करना योग है।
तो ये जो लाइन है, ये जो पंक्ति है, प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई है, जिनका नाम है महर्षि पतंजलि। सा नंबर इसका सही उत्तर होगा। अगला है कि योग का अर्थ बताइए, तो योग का अर्थ क्या है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, शरीर, मन और आत्मा को परमात्मा से जोड़ने वाली प्रक्रिया को हम लोग योग कहते हैं, योगा कहते हैं, ध्यान रखेंगे। गीता में योग की परिभाषा क्या दी गई है? जो वेद, पुराण, गीता, महाभारत है, तो गीता में योग यानी योगा की परिभाषा क्या लिखी है? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, योगा कर्मसु कौशलम। यही गीता में योग की यानी योगा की परिभाषा दी गई है। सही जवाब आ होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा योग गीता में वर्णित है? तो इनमें से कौन सा योग है जो गीता में वर्णित है वो आपको बताना है। तो ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है इसका, मतलब कि आपके एग्जाम के लिए। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, मतलब कि गीता में निम्नलिखित में से कौन सा योग गीता में वर्णित है, ठीक है। तो ये वर्णित है कर्म योग, सही जवाब आ होगा। अगला है कि चित लेट कर दिया जाने वाला आसन कौन है? तो चित लेट कर दिया जाने वाला आसन जो है वो है सर्वांगासन भी है और सेतुबंधासन भी है, हलासन भी है। ये सभी सही जवाब हैं, इसलिए सही जवाब इसका उपरोक्त में से सभी होगा क्योंकि ये तीनों हैं, ठीक है। अगला है कि वह आसन जो मधुमेह में लाभकारी है वो कौन सा आसन है? जैसे मधुमेह जो रोग है हो जाता है, तो में से कौन सा अगर आप एक्सरसाइज या फिर कौन सा योगा आसन करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है, मंडूकासन, ठीक है, मंडूकासन जो है ये लाभकारी है, ध्यान रखेंगे, द नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से योग दर्शन पर पतंजलि द्वारा प्रतिपादित सूत्र क्या कहलाता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, निम्नलिखित में से योग दर्शन पर पतंजलि द्वारा प्रतिपादित सूत्र जो है वो कहलाता है अष्टांग योग, सही जवाब द होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि योग के द्वारा विकास होता है किस चीज़ का? तो अगर आप योगा करते हैं तो प्लस आपका मानसिक, बौद्धिक, संवेगिक, ये सभी के सभी आपके इंक्रीमेंट होंगे, विकास होगा, डेवलप होगा इन सभी का, और आपको लाभ भी होगा, ठीक है। कुल मिला के आप फिजिकली, मेंटली आप परफेक्ट रहेंगे। अगला क्वेश्चन है कि षष्ठ कर्म है कौन सा? तो षष्ठ कर्म जो है इन ऑप्शनों में से वो ये है कि यौगिक व्यायाम, आ नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि प्राणायाम के तीन चरण कौन कौन से हैं बताइए। तो प्राणायाम के तीन चरण हैं। नंबर एक पे आप मतलब जो सही जवाब होगा हो जाएगा ब नंबर, नंबर एक पे पूरक, कुंभक, रेचक, सही जवाब ब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि प्राणायाम लाभ का लाभ है, अगर प्राणायाम करेंगे तो उससे किस प्रकार का लाभ आपको होगा, तो ध्यान रखेंगे। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, उपरोक्त में से सभी।
उत्तम स्वास्थ्य भी रहेगा, उत्तम पाचन, एकाग्रता, ये सभी इसलिए सही जवाबदा होगा उपयुक्त में से सभी। अगला है कि भ्रामरी प्राणायाम से शरीर का कौन सा अंग स्वस्थ रहता है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, मस्तिष्क। ठीक है, ठीक है, भ्रामरी प्राणायाम से शरीर का कौन सा अंग परफेक्ट स्वस्थ रहता है? तो वो है मस्तिष्क। आ नंबर सही जवाब। अगला के ध्यान उपयोगी है किस चीज़ में? तो ध्यान जो उपयोगी है वो है तनाव में, सही जवाब आ होगा। अगला कि पतंजलि योगपीठ की स्थापना किसने की है, कौन से विद्वान ने की है? तो पतंजलि योगपीठ की स्थापना की है स्वामी रामदेव जी ने, सही जवाब आ होगा। ठीक है, अगला कि योगियों के लिए सर्वश्रेष्ठ आसन कौन सा है? जैसे कि बहुत बीमारी है आपके अंदर, ठीक है, आप सॉरी एक मिनट, योगी की बात हो रही है, योगी, योगी का मतलब जो ब्रह्मचर्य होते हैं, ब्रह्म, ठीक है, जो शादी नहीं करते, योगी होते हैं, साधु होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए सर्वश्रेष्ठ आसन कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो योगियों के लिए सबसे श्रेष्ठ जो आसन है वो है सिद्धासन, सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर। अगला कि शरीर की शुद्धि के लिए आवश्यक है कौन सा आसन? तो शरीर की शुद्धि के लिए आवश्यक है षष्ठ कर्म क्रियाएं, सही जवाब दा होगा। अगला कि योग के अनुसार मानव शरीर में कितने चक्र होते हैं? तो योगा यानी योग के अनुसार मानव शरीर में चक्रों की जो संख्या है वो है सात, सही जवाब सा होगा। अगला कि महर्षि पतंजलि थे, कौन थे? तो महर्षि पतंजलि जो थे इन ऑप्शन में से, ठीक, वो आपको बताना कौन थे, तो वो एक योगी थे, ठीक है, क्या थे? योगी थे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से ध्यान को कौन सा योग कहा जाता है? तो इन ऑप्शन में से सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सा, आत्मयोग को, ठीक है, ध्यान योग कहा जाता है, सा नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि पारंपरिक भारतीय खेलों का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो पारंपरिक भारतीय खेलों का मुख्य उद्देश्य है मनोरंजन यानी कि इंटरटेनमेंट, आ नंबर सही जवाब। अगला है कि कंचे के खेल की विशेषता है, तो कंचे की खेल की जो विशेषता है इन ऑप्शनों में से वो है सभी, क्योंकि मतव्यय, ठीक है, मतलब व्यय भी है, समय सीमा की पाबंदी ना और कोई निश्चित समय ना होना, ठीक है, ये कोई मतलब कि कोई विशेषता नहीं है, इसलिए सही जवाब उपयुक्त में से सभी, इसमें कोई कंडीशन नहीं होती। अगला कि गिल्ली डंडा की उत्पत्ति मानी जाती है, जो गिल्ली डंडा आप लोग बचपन में खेले होंगे, नहीं देखे होंगे गिल्ली डंडा, ठीक है, जो एक प्रकार से डंडा रहता है, गिल्ली रहती, उसको एक बार मारा जाता है, उसके बाद उस पर और तेज़ से मारा जाता कि दूर जाती है, ठीक है। सभी स्टूडेंट लगभग लगभग गांव से बिलोंग करते हैं, विलेज से, तो सब समझते होंगे। तो गिल्ली डंडा की जो शुरुआत है, उत्पत्ति है, ये लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुई थी, सही जवाब सा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि गिल्ली डंडा में आवश्यक होती है, क्या चीज़? तो गिल्ली डंडा में सिंपल सी बात है, आपको दो छड़ियों की आवश्यकता होती है, पहली छोटी होती है, दूसरी बड़ी होती है, ठीक है। अगला कि गिल्ली डंडा में खिलाड़ियों की संख्या होती है, तो गिल्ली डंडा में खिलाड़ियों की संख्या होती है, कोई सीमा निर्धारित नहीं, आप अकेले भी खेल सकते हैं, दो लोग भी खेल सकते हैं, तीन लोग भी। अगला क्वेश्चन कि पारंपरिक खेलों का महत्वपूर्ण, पारंपरिक खेलों का महत्वपूर्ण है क्योंकि, क्योंकि मस्तिष्क को मजबूत करते हैं, कम संसाधनों में पूर्ण मनोरंजन करते हैं, समाजीकरण में सहायता करते हैं, तो ये सही हैं सभी, इसलिए सही जवाब दा होगा उपरोक्त में से सभी। अगला कि इंडोर पारंपरिक खेल कौन है जो घर के अंदर खेले जाते हैं, तो इंडोर पारंपरिक जो खेल हैं वो है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ना तो गिल्ली डंडा घर में खेल सकते, ना कुश्ती, ना कंचा, इसलिए सही जवाब दा होगा। अगला कि राष्ट्रीय मनोरंजन नीति बनाई गई थी, या फिर क्वेश्चन होता सकता है कि शारीरिक शिक्षा तथा मनोरंजन की राष्ट्रीय नीति कब तैयार की गई थी, तो ध्यान रखेंगे बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, सही जवाब सा होगा, सन उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाई गई थी, सा नंबर सही जवाब। अगला कि मनोरंजन का आधुनिक उपकरण कौन सा है, तो मनोरंजन के लिए लोग इस समय जो सबसे ज़्यादा यूज करते हैं इन ऑप्शनों में से वो कंप्यूटर यूज करते हैं, ठीक है। मनोरंजन प्रदान करने वाली संस्था कौन सी इन ऑप्शनों में से, तो मनोरंजन प्रदान करने वाली जो संस्था इन ऑप्शनों में से वो है फिटनेस केंद्र भी है, योग कक्ष भी है, एरोबिक केंद्र भी है, इसलिए सही जवाब दा होगा। अगला क्वेश्चन है कि रिक्रिएशन शब्द किस शब्द से बना है, तो रिक्रिएशन शब्द जो है ये रिक्रिएट वर्ड से बना है, सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको करीब करीब चालीस पचास क्वेश्चन बताए होंगे, चालीस पचास नहीं तो चालीस वाले क्वेश्चन तो बता ही चुके होंगे, ठीक है। बाकी ये पूरी की पूरी हंड्रेड क्वेश्चन की पीडीएफ है, हंड्रेड क्वेश्चन से भी ज़्यादा इसमें आपको क्वेश्चन मिलेंगे, समय ज़्यादा है नहीं, इसलिए पूरी की पूरी question hundred question and answer की हम अब यहाँ पर तो क्वेश्चन है लेकिन उसका उत्तर नहीं, लेकिन हमारे पास एक और भी पीडीएफ है जिसमें आंसर भी क्वेश्चन के सामने लिखा है, मैंने तैयार कर लिया है जो कि आपको मिल जाएगा। तो आपको करना क्या है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram व्हाट्सअप का लिंक दिया गया है, तो दोनों से ज्वाइन हो जाइएगा और आप हमें मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें B A fourth semester को co-curricular physical education and yoga की पीडीएफ चाहिए। जैसे आप इतना बोलेंगे हम आपको सेंड कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार आप पीडीएफ प्राप्त करके सौ क्वेश्चन है आप लोग तैयारी कर लीजिएगा। और जो मैं आपको ट्रिक बताने की बात कर रहा था वो ध्यान से सुन लीजिएगा। वो ट्रिक कुछ इस प्रकार है, चलिए कोई मैं आपको एक बता दे रहा हूँ, बहुत ज़बरदस्त है। जैसे कि ये क्वेश्चन है कि आह मनुष्य की पकड़ उसकी पहुंच से बड़ी होनी चाहिए, अन्यथा स्वर्ग किस लिए है, ये कथन किस महान कवि का है। तो इसका उत्तर नहीं मालूम है तो आपको सिंपल सा लास्ट वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट करना है। वो चाहे लास्ट वाला ऑप्शन हो सकता है इनमें से सभी, उपयुक्त में से सभी, इनमें से कोई नहीं। तो इस बात को ध्यान रखना है, आपको लास्ट ही वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है जिस जिस भी प्रश्न का आपको उत्तर ना मालूम होगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़बरदस्त ट्रिक है, ये अपना के आप लोग देखिएगा, काफ़ी क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें यही ऑप्शन सही होता है, आठ से दस क्वेश्चन।
ठीक है, कुछ पेपर ऐसे होते हैं इसमें पंद्रह से बीस क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो उसमें आपको पासिंग मार्क मिल जाता है। तो ये कुछ बेसिक ट्रिक है जिनको अपना लीजिएगा। बाकी ऑल द बेस्ट, और अपना चैनल है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जय हिंद।